हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bharti jaiswal. आज हम लोग पढ़ेंगे sangya. ठीक है, हम लोग कर रहे थे हिंदी व्याकरण class 4 के अकॉर्डिंग, तो आज हम लोग पढ़ेंगे sangya. Sangya क्या है आपने पहले भी पढ़ा है, क्लास 3 में भी पढ़ा है और क्लास 2 में भी पढ़ा होगा, बहुत इजी वे में। आज हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को sangya कहते हैं। बोध कराना मतलब बताने वाले, ठीक है, मतलब जिस शब्द से आपको ये पता चले कि ये शब्द किसी प्राणी का नाम बता रहे हैं या किसी वस्तु का नाम बता रहे हैं या किसी स्थान का नाम बता रहे हैं या भाव का नाम बता रहे हैं, तो उन सारे शब्दों को sangya कहते हैं। या आप ये भी कह सकते हो कि जब हमने प्राणी ले लिया, वस्तु ले लिया, स्थान ले लिया, भाव ले लिया, तो मीन्स हमने तो अपने आसपास की सारी चीज़ें ही ले ली। मीन्स सारी चीज़ों के कुछ ना कुछ नाम होते हैं और उस हर नाम का बोध कराने वाले शब्द को sangya कहते हैं। मतलब आपने बचपन में पढ़ा होगा वो noun, naming words are called noun, ठीक है। मतलब जिस भी चीज़ की चीज़ का कोई नाम हो सकता है वो सारे चीज़ नाउन कहलाते हैं और नाउन को ही हिंदी में हम sangya कहते हैं। जैसे अगर हमने कहा प्राणियों के नाम, तो आप इसमें किसी भी एनिमल्स का नाम बोल सकते हो या फिर हमारे हमारे खुद के नाम भी हो सकते हैं, मीन्स ह्यूमन बीइंग्स के नाम, मतलब जो भी लिविंग थिंग्स हैं उन सब के नाम आ जाएंगे प्राणियों में, ठीक है। जैसे सचिन तेंदुलकर, महात्मा गांधी, रूपाली, शीतल, ये सारे हो गए। या आप जानवर में भी बोल सकते हो, डॉग कुत्ता बोल सकते हो, बिल्ली बोल सकते हो। तो ये सारे प्राणियों के नाम हो गए। अब वस्तुओं के नाम जैसे गुड़िया, गुड्डा, बॉल, गेंद, बैट, कुछ भी। स्थानों के नाम दिल्ली, आगरा, ताजमहल, सॉरी ताजमहल नहीं, दिल्ली, आगरा, सदर बाजार, ये सारे हो गए स्थान के नाम। भावों के नाम जो हमें दिखाई नहीं देते लेकिन हम फील कर पाते हैं, जैसे मित्रता, प्रसन्नता, <coughs> सॉरी। तो ये सारे हो गए किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम। तो इन सारे शब्दों को, मतलब जो भी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्द हैं, उन्हीं शब्दों को हम sangya कहते हैं। अब sangya ke bhed तो कई हैं, लेकिन अभी आपको class 4 में sangya के सिर्फ 3 भेद पढ़ने हैं, ठीक है।
पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा जातिवाचक और तीसरा है भाववाचक। व्यक्तिवाचक को आपने प्रॉपर नाउन बोल के पढ़ा होगा इंग्लिश में, और जातिवाचक को कॉमन नाउन एंड भाववाचक को एब्स्ट्रैक्ट नाउन बोल के इंग्लिश में पढ़ा होगा इंग्लिश ग्रामर में। तो अब आते हैं व्यक्तिवाचक। व्यक्तिवाचक sangya क्या है? जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराते हैं। मतलब सारे व्यक्ति, स्थान, वस्तु का बोध कराने वाले शब्द तो sangya कहलाते ही हैं, लेकिन किसी विशेष व्यक्ति का नाम अगर बता रहे हैं या किसी विशेष स्थान का नाम बता रहे हैं या किसी विशेष वस्तु का नाम बता रहे हैं तो वो हो जाएगा व्यक्तिवाचक sangya. ठीक है, जैसे हमने कहा साइना नेहवाल अच्छी खिलाड़ी है, तो खिलाड़ी तो बहुत हैं, लेकिन हम विशेष साइना नेहवाल की बात कर रहे हैं यहाँ। क्लियर? अक्षरधाम मंदिर दिल्ली में है, तो मंदिर तो बहुत सारे हैं, लेकिन हम एक विशेष मंदिर अक्षरधाम की बात कर रहे हैं, तो अक्षरधाम यहाँ व्यक्तिवाचक sangya हो गया, साइना नेहवाल व्यक्तिवाचक sangya हो गया। क्लियर? अब इसी के बाद दूसरा है हमारा जातिवाचक sangya. ये ठीक व्यक्तिवाचक का उल्टा है, अपोजिट है। जैसे व्यक्तिवाचक में हमने किसी विशेष प्राणी या स्थान का नाम बताया, लेकिन जो शब्द किसी भी प्राणी, स्थान या वस्तु की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं उन्हें जातिवाचक कहते हैं। जैसे अगर हमने बोल दिया जानवर, तो इसमें सारे जानवर आ गए, कोई भी हो सकता है, है ना। फिर हमने बोल दिया जैसे जंगल, तो कोई भी जंगल हो सकता है। हमने बोल दिया लड़का, तो कोई भी लड़का हो सकता है। तो हमने पूरी लड़का जाति, पूरी लड़की जाति या जानवर की पूरी जाति के बारे में बोल दिया, तो ये हो गया जातिवाचक sangya. हमने यहाँ पे किसी खास, किसी विशेष प्राणी या स्थान का नाम नहीं लिया, हमने सारे का नाम ले लिया, मतलब पूरी लड़का जाति का नाम ले लिया हमने। और जैसे हमने बोला जानवर, तो पूरे जानवर का नाम उसमें आ जाएगा, इसलिए जानवर। या आप अगर कहते हो महीना, तो महीना मीन्स हमने किसी विशेष महीने का नाम नहीं लिया, हमने महीना बोल दिया, अब उसमें जनवरी फरवरी कुछ भी हो सकता है, तो महीना बोलिए तो वो जातिवाचक हो जाएगा, लेकिन अगर यहीं पे आप जनवरी बोल रहे हो तो ये व्यक्तिवाचक हो जाएगा। फर्क समझ में आ गया दोनों में, व्यक्तिवाचक और जातिवाचक। क्लियर? अब आते हैं भाववाचक में। भाववाचक sangya क्या है? जैसे मान लो कोयल मधुर गाती है, तो मधुर क्या है? भाव और गुण बता रहे हैं। कोयल के बारे में मधुर शब्द जो है वो उसके भाव या गुण की जानकारी दे रहे हैं। इन्हें हम छू नहीं सकते, मतलब भाववाचक sangya को छू नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। तो ऐसे शब्दों को ही हम भाववाचक sangya कहते हैं। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु ये वस्तु की अवस्था, दशा, गुण या मन के भाव का बोध कराते हैं, उन्हें भाववाचक sangya कहते हैं। क्लियर? तो भाववाचक sangya में जैसे आप कह लो राम एक मेहनती बालक है या परिश्रमी बालक है, तो यहाँ परिश्रमी क्या हो गया? भाववाचक sangya. ठीक है, जिसको हम छू नहीं सकते लेकिन हम समझ सकते हैं कि परिश्रमी क्या होता है, क्या मतलब है परिश्रमी का। ठीक है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को sangya कहते हैं। sangya के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक sangya, जातिवाचक sangya और भाववाचक sangya. विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान का नाम अगर बता रहे हैं तो व्यक्तिवाचक sangya हो जाएगा, और पूरी जाति के लिए अगर हम बात कर रहे हैं तो जातिवाचक sangya हो जाएगा। और मन के भाव, विचार, गुण या दशा आदि के जो नाम होते हैं उन्हें हम भाववाचक sangya कहते हैं। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही। Thank you.